DekhBinaBreak।
Download TAK App.
Firozabad में हुए दंगे में चार लोगों की अब तक मौत हो चुकी है। इसमें सत्तर से ज़्यादा प्रशासनिक अधिकारी घायल हुए हैं। firojabad में एक अनूठी पहल देखने को मिली। एक मुस्लिम हाजी जी ने एक पुलिसकर्मी की जान बचाई, वो भी हिंदू पुलिसकर्मी की, जब उसको उग्रवादियों ने घेर लिया था। मेरे साथ हैं कदीर जी, ये खुद बताएंगे कि आखिर इन्होंने किस तरह से एक हिंदू पुलिसकर्मी की उस समय जान बचाई जब वो भीड़ में गिर गया और उसके हाथ में चोट लग गई। कदीर जी, क्या हुआ था उस समय?
उस समय सर उस सिपाही की जान पे इतने लोग खड़े थे कि बस किस तरीके से उनको जान से बचाया जाए। पहले तो उनको सेव किया गया सर, छत पे हम लोग ऊपर ले गए, नीचे एकदम भीड़ इकट्ठी हो गई। फिर कमरे में उनको ताल बंद कर लिया। फिर उसके बाद हमने कपड़े उनके सर चेंज किए। उसके बाद फिर हम उनको अपना बना के अपने साथ लेके गए और थाने पे पहुंचाया सर।
क्या आपको मालूम था कि वो हिंदू सिपाही है और ये पूरा इलाका मुस्लिम बाहुल्य है और मुस्लिम बाहुल्य इलाके में युवाओं ने टारगेट पुलिस को बचाया, बनाया था, आपने पुलिस को ही बचाया?
जी सर, मुझे उस वक़्त ये मालूम नहीं था ये कौन है, लेकिन मैंने ये समझा कि सर एक सिपाही है मेरा और जो सारी फोर्स के साथ घिर गया अकेला बेचारा, तो इसलिए मुझे सर उसे बचाना बहुत ज़रूरी था।
फिर आपने क्या किया, उसको घर तक उसके कैसे पहुंचाया?
जी सर, फिर मैंने अपनी बाइक मंगाई सर घर से, बाइक पे उससे पीछे बिठाया, आगे मैं बैठा, एक मैंने अपना भाई और पीछे बिठाया, जिससे कि बीच में उनको बचा के सेफ जगह तक पहुंचा सकूं सर। मेरी जान भले ही चली जाती सर, लेकिन मैं उनकी जान को बचा के रहता।
आपको आसपास के लोगों ने भी ये कहा होगा कि ये हिंदू सिपाही है, इसको क्यों बचा रहे हैं, जबकि पथराव भी हिंदुओं सिपाहियों पे ज़्यादा किया जा रहा था।
बहुत से लोगों की सर भावनाएं होती हैं अपनी अपनी, लेकिन मैंने उनके साथ ये भावना रखी, मैंने कि ये मेरा एक भाई है, मुझे अपने भाई को बचाना है। मैंने सर उस वक़्त कोई बरादरी का ताल्लुक़ नहीं देखा, बल्कि मैंने ये देखा एक इंसान है मेरे साथ और मुझे इंसानियत से ऊपर कोई काम नहीं लगता सर।
firojabad में दंगे हुए एक हफ्ता के करीब अब होने को आया है, आप लोगों को यहाँ कोई संदेश देना चाहेंगे?
जी सर, मैं सारे लोगों से एक ही अपील करना चाहता हूँ कि जिस तरीके से हमारे आला अधिकारी इतनी मेहनत कर रहे हैं, आप लोग अगर थोड़ी सी उसमें संजीदगी बरतेंगे तो शायद हमारे शहर का माहौल बहुत अच्छा हो जाएगा। और मेरा यही आप सब लोगों से ये कहना है कि इस शहर को अमन और चैन वाला शहर बनाएं, जिससे कि लोगों में कोई भी अफवाह किसी भी तरह की ना फैलाएं। कप्तान साहब जितने अधिकारी हैं उनका ये कहना है कि निर्दोष आदमी मैं एक भी गिरफ्तार नहीं करूंगा और ना ही वो करना चाहते हैं। बहुत भले अधिकारी, इतना सम्मान के उनके बयान सर मेरे पास वो अल्फाज नहीं है। मैंने इतने कप्तानों से मिल चुका हूँ, लेकिन सारे कप्तानों से ऊपर ये कप्तान है सर। और बेहतर ये है इस शहर को उनकी बात को मानना चाहिए और उलमाए दीन की इज्जत रखनी चाहिए। भले इंसान कभी लड़ते नहीं, बुरों की कोई गिनती नहीं होती, चंद लोग बुराइयां फैलाने के मकसद में कामयाब होते हैं और हम सारे भले लोगों को परेशानी होती है। बेहतर ये होता है कि हम लोग अच्छा परिचय दें, इंसानियत का परिचय दें। सारे लोग जितने इस शहर के रहने वाले हैं हमारे, वो अमन से रहें, सुकून से रहें। हम एक दूसरे के भय में ना जिएं, एक दूसरे का भय नहीं होना चाहिए। हम जैसे पहले रहते थे उससे बेहतर बन के अब रहें।
तो ये थे कदीर जी, जिन्होंने सांप्रदायिक सौहार्द की एक मिसाल कायम की। ये केवल firojabad के नहीं, देश के लोगों को भी सोचना चाहिए। सुधीर शर्मा, firojabad.